हलो सुदेंट्स वेल्कम तू अफिसेल यूटीब चैनल आप ओरिजिन कोचिंग आज हम पढ़ेंगे क्लास 12 का मैथेमेटिक्स और हमारा टापिक है inverse trigonometry मतलब प्रतिलोम त्रिकोडमीटी तो यह हमारा नया चैप्टर आज हम स्टाट करते हैं प्रतिलोम त्रिकोडमीटी का पढ़ाने से पहले कुछ डिसकस करें आप से त्रिकोडमीटी पर तो कुछ महत पूर्ण बाते आपको पहले में बता दूँ पहला तो ये कि इस chapter को पढ़ने के पहले आप 11. class में जो trigonometry पढ़ए 11. के trigonometry को आप पूरा formula रिवाइस कर लिजिए कम से कम आपको formula पूरा रिवाइस होना चाहीं जिस जिस चीज की जुरत है मुझे वो मैं आपको बता दूँ कि देख्यों आप 11th क्लास में पूरा त्रिकोर मिती डीटेल में पढ़े हो तो आपको पूरा फार्मूला, फार्मूले का लिस्ट वैसे आप बहुत जल्दी मैं 11th क्लास के ट्रिक्नामेट्री पर क्लासी स्टार्ट करूँगा तो बाई दवे आपको ज़्यादा दिकत होगा तो मेरे 11th के वीडियो आप कंसल्ट कर सकते हैं इसको करने के लिए तो पहला काम यह है इसके बीना आपका कुछ भी काम प्रिल्द क्लास में नहीं हो पाएगा क्योंकि जिनको ट्रिक्नामेट्री का फार्मूला याद नहीं है वो inverse ट्रिक्नामेट्री प्रतिलोन प्रिकुण मिती के question नहीं बना सकते क्योंकि पूरे उसी से related होते हैं और यह यदि आपको तयार है तो इसी के बहस पर आप ये फार्मूले बहुत असानी से तयार पर सकते हैं तो ये काम सबसे पहले आप कर लोगे मतलब यदि इस वीडियो को पहले आप एक बार देख लो और फार्मूले याद है तो अच्छी बात है और नहीं है तो आप भिड़के बिल्कुल उसको पूरा रड़ डालो या पहले से याद होगे एक बार रिवाइस कर लो ठीक है त हम देखें कि एक्च्छल में प्रतिलों त्रिकोर्मिती होता क्या है प्रतिलों त्रिकोर्मिती इन्वर्स टिग्नमेट्री इन्वर्स का मतलब प्रतिलों त्रिकोर्मिती का मतलब क्या है सबसे पहले हम आपको इसका डेफिनेशन या इसका मिनिंग समझा दें अभी आपने पढ़ा फलन वाले चेप्टर में प्रतिलोम फलन, inverse function जैसे y equal function आप x, ये हमारे पास होता सा y एक फलन है x का ये हमने पढ़ा, इसलिए इसके प्रतिलोम, इसके inverse function को हम किस रुप में पढ़े तब हम लिख देते हैं x equal f inverse y, इसके ठीक पहले वाले चेप्टर में आपने ये बात पढ़ा है और इसको हम कहते हैं प्रतिलोम फलन, inverse function exactly वैसी यहाँ पर भी, सपोस हमारे पास कोई trigonometric function हो, trigonometric फलन हो जैसे मैं कहीं पर लिखा हूँ, x equal sin theta, यह एक trigonometric फलन है क्योंकि हाँ पर trigonometric का sin ratio यूज किया गया है, clear अब that implies, यदि मैं इसको theta के लिख दूँ, तो theta equal to sin इधर आके ये लिखा जाएगा sin inverse x, और इसे ही हम कहते हैं, प्रतिलोम फलन, अब ये प्रतिलोम फलन हो गया तो ये कहलाता है, प्रतिलोम फ्रतिलोम फलन, इसको मैं आपको एक example के फाम में समझाओं, तो suppose मैंने कहीं पर लिखा हुआ है, sin 30 degree, इसका मान होता है एक बटे दो, जो कि सत्य है आपको पता है, कि sin 30 अंस का मान एक बटे दो होता है तो यहाँ पर जो हम एक discussion करें, तो हमको पक्का पता है कि sin के साथ जो होता है, sin के साथ जो होता है, वह कोड होता है वह angle होता है और right side में जो होता है वह उस code के लिए उस code के लिए उसका मान होता है उसका value होता है यह आपको पता है simple dignometry में समाने त्रिकोड मिती में sign, cast, ten, sec, osic के साथ जो कुछ भी use होगा, उसके साथ जो कुछ भी लगा होगा जैसे यहाँ पर sin theta तो theta यहाँ पर code है और x क्या है, sin के उस code के लिए उसका मान है जैसे यहाँ पर फारिक jumper, sin 30 तो 30 degree क्या है के angle है और इस angle के लिए sin का value कितना है 1 upon 2 है, यह क्या है इसका मान है, clear इसी को यह दि मैं inverse dignometry के फार्म में लिखूँ तो therefore, अब क्या होगा sin इसके सांच जाएगा ते हो जाएगा, sin inverse यह इसको हमेशा bracket में लिखने 1 upon 2, equal to 30 degree हो जाएगा मतलब यहाँ पर हम देखें तो कोई inverse dignometry जब होता है जब कोई inverse dignometry होता है तो उसके साथ में उसका मान यूज होता है उसका value यूज होता है और inverse के साथ जो answer आता है जो value आता है वो actual में क्या होता है वो उसका कोण होता है यह बात ध्यान में रखना समाइन त्रिकोण मिती में जो sign या cast के साथ यूज होता है वो angle होता है लेकिन inverse dignometry में sign, cast, n के साथ में जो use होगा वो angle नहीं बलकि किसी angle का मान होता है उसका value होता है यह difference का आप समझना कि inverse dignometry में क्या है clear तिये तो मैंने आपको इसका meaning संधाया कि भाई वास्तों में प्रतिलोम त्रिकोण मिती होता क्या है अब आपना आगे चले इसके टापिक पर सबसे महत्तपुल मान ये बात ये है कि यहाँ पर कोई प्रतिलोम त्रिकोण मिती फलन है अपने पास तो उसका हम किस तरह से मुख्य मान निकालते हैं आपको सब से पहले समझना होगा प्रतिलोम त्रिकोण मिती फलन और उसका domain तथा range उसके domain क्या है, domain माने pranth और उसका range क्या है, ये बात आपको जाना ज़रूरी है, जैसे यहाँ पर मैं लिखूँ फलन या function उसका, ये function है और ये suppose उसका domain है, domain मतलब होता है हिंदी में pranth और ये suppose उसका range, range मतलब हिंदी में होता है परिस्तर, इस परेदी हम विचार करें, तो जितने भी हमारे पास trigonometric function होंगे, इसके domain range क्या होंगे, यहाँ पर मैं समझा दूँ, और यहाँ पर मैं अपने board में यह display भी कर दूँगा, यह मैं आपको display कर दूँगा, इसका chart, इसका formula का, जिसको आपको spin chart लेको उसको learn कर लेना है, वैसे महत पूर्ण बात आज के class में जो होगी, वो है formula का collection, मैं आपको बताऊँगा, कितने formula कैसे उसको आत करना है, क्योंकि एक चीज़ आप हमेसा ध्यान में रखना, प्रिकोर्ण मीती एक ऐसा maths है, जिसमें यदि student formula रट लिया, यदि उसने formula अच्छे से prepare कर लिये, तो subject उसके command में होता है, मतलब completely यह formula पर best mathematics है, हमारा 80% work only formula learn करना है, 20% work हमारा exercise में practice करना है, मतलब ज्यादा तर काम हम formula पर, तो आज के class में मैं पूरे formula आपको एक सांटी प्रोवाइट कराऊंगा, और एक दो रोज का आपको time दोंगा उसके लिए, एक दो रोज में आप उसको पू पर ना पाएंगे, ठीक है, अब यहाँ पर देखो, कि मैं कात example यहाँ पर बताऊं, जैसे sine inverse, sine inverse x यह एक inverse diagrammatory function है, तिसका domain, domain मतलब वह कहां से कहां तक, उसका define value क्या होता है, तो हमको मालूम है, कि वह minus 1 से plus 1 तक होता है, minus 1 से plus 1 मतलब, sine का सब से छोटा value minus 1 हो सकता है, और सब से बड़ा value क्या हो सकता है, पिलस 1 हो सकता है, तो minus 1 से plus 1 तक इसका मान होता है, अब आप उसका range देखो, कि यह मान कितने code से कितने code के बीच में आएगा, तो आपको पता है कि minus 1 उसका value आएगा, minus 5 by 2 में, क्योंकि sin minus pi by 2 minus 1 होगा और 1 आएगा किसमें? pi by 2 में तो यह इसका क्या हो जाएगा? range हो जाएगा इस तरह से suppose मैं cast inverse पर लिखूं तो cast inverse x कभी value minus 1 से plus 1 के बीच में होता है लेकिन cast inverse का value minus 1 है वो minus pi by 2 से pi by 2 के बीच में नहीं होता है वो pi में होता है cast 0,1 होता है cast 0,1 होता है और उसका जो minus 1 है pi पर होता है तो इसका परिसर कितना हैगा? 0 to pi होगा तो यह आपको ध्यान में रखना है यह पूरा sign cast से लेके पूरे कहां तक छहयोगा? पूरा पुसे तक यह इसका chart यहाँ पर मैं display कर रहा हूँ और इस chart से इस chart से उसको आप learn कर लोगे कि किस ट्रिग्रमेट्रिय फंक्शन का domain क्या होता है? उसका range क्या होता है? यह इस chart से आप learn कर लोगे clear? यह learn करना आपका work है इसको मैं आपको दिया इसको आप पूरा याद ही कर लेना उसको आपको याद करना है ठीक इसी प्रकार से 10 का क्या होता है 10 का infinity होता है तो minus 1 से plus 1 और cut सबका आपको याद करें तो पहला work मैं आपको दिया ये first work कि आप किसी भी trigonometry function का domain और range जो मैंने charge दिया है उससे याद कर लोगे clear अब हम देखते हैं इसके next concept देखें next concept है हमारा वो है इसका मुख्य मान निकालना या इसका ब्यापक मान निकालना देखें अपने 11th class में पढ़ा होगा कि किसी भी trigonometry का किसी तिपोड़ मिती फलन का दो मान होता है मुख्य मान और व्यापक मान मैं आपको पहले समाने टिग्नमेटिक एक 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 जामपर मतलब 11th class का आपको एक बड़ रिवाइस करा दूँ suppose कहीं पर ये मुख्य मान की बात कर रहा हूँ मैं मुख्य मान इसका प्रिंसिपल वेल्यू मुख्य मान होता क्या है देखे मैं पहले समाने टिग्नमेटिक आपको एक जामपर दूँ suppose मैं कहीं पर लिखा हूँ sin theta equal to 1 upon 2 ये तो हमारे जो एंगल है उसको हम 4 चतुर थांस में 4 quadrant में इस तरह से बाट के रखते हैं ये 0 होता है आपको पता है कि ये 0 degree है और ये 90 degree है ये 1st quadrant कहलाता है 90 degree से 180 degree तक ये 2nd quadrant कहलाता है 180 degree से 270 degree तक ये 3rd quadrant कहलाता है और ये 4th quadrant कहलाता है अब ये बात आप ध्यान रखना ये 11 का basic है जिसको मैं आपको device करा रहा हूँ कि suppose हमारे पास कोई एंगल है तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि 0 से लेके 360 तक एंगल होता है सबसे छोटा एंगल 0 है और फिर यहीं पर आ जाते हैं हम कितना 360 में और हम यहाँ पर complete कर लेते हैं अब मानलो कोण 360 से जादा हुआ तो 360 से जादा हमारे पास ये 4th quadrant में जगा है नहीं लेकिन मानलो हमारे पास जो एंगल है वो 360 नहीं है उससे जादा है मानलो 405 है suppose मेरे पास जो एंगल है 405 डिगरी अब उसको कहां लेके जाओ मैं तो 405 को हम कहां लेके जाएंगे इसको सबसे पहले 360 प्लस ये हो जाएगा 45 360 प्लस 45 इसका मतलब क्या हुआ कि 360 हम यहाँ आ गए और यहाँ से 45 वपन आगे जाएंगे ये तो ये है एक्ट्वल में 45 डिगरी है ये ये 45 डिगरी है और उसको हम 360 प्लस 45 मतलब 405 अंज भी कर सकते हैं मतलब यदि कोई कोड 360 से जादा हुआ चाहे हजारों में हो तो जब कोई भी कोड 360 अंज से जादा होता है इसका मतलब वह बार बार क्या हो रहा है उसी में घूम रहा है और एक बार 360 फिर 720 ऐसा होते होते तो फाइनली इसका मतलब यह हुआ कि 405 अंज कोड वही कोड है जो 45 है क्योंकि इसमें चकरों की संख्या बस बदल रही है इस परकार से क्या किया गया कि तिग्नामेट्टी की जितने हिल्यू है वो 0 से 360 तक एक बार उसके मान होते है और उसके बाद जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाए तो वो मान क्या होते है फ्रध्यान से समझना यही तिग्नामेट्टी का सबसे important concept है जो कि 11 class का है लेकिन यहाँ ज़नुरत है करके उसको मैं आपको एक पार repeat कर रहा हूँ that means यदि हम त्रिकोड मित्य के किसी भी कोड का मान का ध्यान करें तो 0 से पनी start करेंगे और 360 तक आएंगे तो पूरे मान क्या होंगे उसके आजाएंगे लेकिन यदि 360 से आगे बढ़ है तो उसी में फिर वही मान क्या होंगे repeat होंगे उसकी पूरा repeat होगी again and again तो यहाँ एक समस्य आया कि भाई 360 तक तो ठीक है 360 से आगे के कोड के लिए मान क्या किया जाएं तो उसका नाम दिया गया क्या ब्यापक मान यह मुख्य मान हुआ और दूसरा जो होता है ब्यापक मान यह आप पढ़े हो ब्यापक मान इसको बज़ते है general value 11 में और detail में पढ़ाते हैं लेकिन यहाँ परेपार आप वो याद दिला रहा हूँ तो यहाँ मुख्य मान का मतलब क्या होता है sympathetic geometry में मुख्य मान का मतलब हुआ 0 degree to 360 degree 0 degree से 360 degree तक जो मान होता है वो मुख्य मान कहलाता है और उसके बाद यह उससे ज़्यादा हो जाए तो general value कहलाता है जिसको हम n के फाम में represent करते हैं ठीक है मतलब चकरों की संख्या को बताता है n 1 चकर, 2 चकर, 3 चकर, n कमान बताते जाता है अब यहाँ पर 0 to 360 में भी कुछ खास बात है कैसे देखिए अब मैं मुख्यमान पर डिसकस कर रहा हूँ क्योंकि हमको university प्रमेट्री का मुख्यमान निकालना है क्या खास बात है देखिए आपको पता है कि पहले चतुर्थांस में all प्लस सभी प्लस होते है फर्स क्वाडेंट में सभी प्लस होते है सेकेंड क्वाडेंट में क्या होता है साइन और कोसेख ये दोनों प्लस होते है थर्ड क्वाडेंट में टेन और काट ये दोनों प्लस होते है और फोर्ड क्वाडेंट में कास और सेख ये दोनों plus हते हैं इस पकार से हमको मालूम है कि कौन-कौन कहा plus होते है अब यहाँ पर होता क्या है कि जैसे मैं यहाँ पर एक example लिया हूँ मैं बहुत depth में इस पर discuss कर रहा हूँ थोड़ा ध्यान से समझना बिल्कुल distraction नहीं होना चाहिए तो therefore मैं क्या लिख सकता हूँ इसको, इसको लिख सकता हूँ मैं sin theta equal to sin 30 degree, ऐसा लिख सकता हूँ, या pi के फा में लिखा चाहा है, तो pi by 6 लिख सकते हैं कई मतलब, चाहे degree में लिखो चाहे radian में लिखो, तो sin theta equal to sin 30 degree हो गया, that implies यदि हम चाहें, तो theta का लिखा लिखा ले, तो sin 2 सा हड़ जाएंगे, तो theta equal to 30 degree, कहने का मतलब यह हुआ, कि 1 upon 2 क्या है 30 degree का मान है, और 30 degree हम क्या है, यहाँ पर 100 करते सकते हैं, यह मान लो है हमारा 30 degree, यह 30 degree है, तो यह हमारा sin 30 degree का value है, 1 upon 2, यह वाला line जो मैंने blacking से यहाँ पर खीचा है, इतनी बात आपको समझ में आगी, लेकिन, अब सवाल क्या है, कि sin theta के सामने, जो 1 upon 2 हो क्या है, प्लस है, और sine कहता है कि bhaay मैं 2 जगा प्लस रहूँँगा, यह जो 4 चतुर थांस है फोर GRÜNEN है, उसमें बोलता है कि मैं 2 जगा प्लस रहूँगा, एक तो यहाँ प्लस रहूँगा, क्योंकि है अपर all प्लस है, सब के सब प्लस है, अब बोलता हम एक जगा और प्लस रहूँगा, कहां तो दो जगा वो प्लस रहेगा और यह दो जगा क्या रहेगा माइनस रहेगा तो अपना एक और value दे गए क्योंकि जितने भी code है 0 से 90 के बाद फिर बदलते जाते हैं मैं क्या बताया थोड़ ध्यान से सुनना 0 से 360 तक सब का मान अलग-अलग होता है अब उसमें हम और classify करकी study कर रहे है वास्तों में किसी भी त्रिकोड़ मीति का जो मान होता है 0 से 90 तक हो जाता है वही मान आगे थिर का है repeat होता है लेकिन चिन बदलते जाता है जैसे यहाँ पर plus 1.2 है तो कहीं पर minus 1.2 भी हो सकता है कहां कहां यहां और यहां और यहां plus 1.2 तो इसका यहीं हम संगत कौन निकालना चाहे हम इसका corresponding angle ठीक है तो corresponding angle यहीं हम निकालना चाहे है corresponding angle निकालने के लिए हम क्या करेंगे यह जो इसका upper degree है 180 degree क्यों क्योंकि यहां भी 1.2 है तो sine यहाँ भी plus है तो 1 upon 2 यहाँ पर भी होगा तो 180 उसको minus करेंगे तो उसको क्या करेंगे theta equal to 180 degree और इसको minus कर देंगे किसको 30 degree को तो मिल जाएगा क्या 150 degree मतलब 150 degree भी एक ऐसा angle है 30 के साथ साथ जहाँ पर sine का मान मतलब sine 150 degree भी क्या होगा 1 upon 2 होगा जो इस तरह से होगा यह suppose यह 150 degree है और उल्टा जाएंगे तो यह 30 degree होगा यहाँ से उल्टा जाएंगे 30 क्योंकि 150 प्रस 30 क्या होगा 180 होगा यह है दिकोर्ण मित्वी के मुख्यमान को जानना अब suppose यह minus होता मालो minus होता हमारा value यही पर मैं लिख दूँ कि sin theta equal to minus 1 by 2 होता तो sin theta minus 1 by 2 का आप क्या लिख सकते हो sin theta equal to minus sin 30 degree अपन लिख सकते है और इसको लिख सकते है sin minus theta minus sin theta होता है तो sin minus 30 degree लिख सकते है sin minus 30 degree और sin minus 30 degree का मित्लब होगा इस 30 की just opposite यह वाला line अब इस degree को आपको जानना है तो क्या करोगे इसमें 180 में 30 8 कर दोगे 30 इसमें 8 कर दोगे 180 degree तो यहाँ पर एक minus value और एक minus value क्यां पर देगा वो यहाँ पर देगा कहने का मतलब मैं finally आपको यह बता रहा हूँ कि हर trigonometric function का 4 मान होगा जिसमें से दो धनात्मक होंगे 2 positive होंगे और 2 negative होंगे इस पकार से यह जो मुख्यमान है यह 0 से 360 जग तक होता है जिसमें फिर यह मतलब 2 मान होंगे मतलब 2 values क्या होंगे उसके positive होंगे 2 values positive होंगे और 2 values क्या होंगे negative होंगे इस तरह से ये होता है मुख्यमान लेकिन जर्राल वेल्यू का मतलब क्या होता है जर्राल वेल्यू का मतलब होता है कि again and again हम उसमें यदि चक्कर लगाते रहें इस चेप्टर मुसको नहीं पढ़ना 11 का टापिक है तो जैसे आपने फार्मुला लर्ण किया रहा होगा कि यदि थीटा इकवल टू जीरो हो साइन थीटा इकवल टू जीरो हो तो थीटा इकवल टू एन पाई ये इसका क्या है ब्यापक मान है ब्यापक मान का मतलब यदि हम एन का वेल्यू यहाँ पर जीरो, वर्ण, टू, थ्री, फोर, फाईब, सिस, कोई भी आदि आपने नंबर रखें पूर्णांक नंबर रखें तो सभी के लिए उसका मान क्या होगा जीरो होगा फार आल वेल्यू आप एन और एन यहाँ पर चकर को बता रहा है कि एक बार, दो बार, तीन बार, चार बारों घुमते जा रहा है तो यह तो हमको 11 class में हम पढ़ चूके हैं यहाँ पर हमको इसको नहीं पढ़ना है हमको इस class में पढ़ना है इन्वर्स टिगनमेट्री के मुख्यमान निकालना बताया है जो की 11 का यह complete topic आपको 11 class है एक और suggestion है मेरा आपको चुँक्कि आप मेरा channel देखते हैं आप मेरे video से पढ़ाई गड़ते हैं तो आपको मेरा suggestion है कि trigonometry बहुत ही important mathematics है और एक important बाद ध्यां रखना कि यदि trigonometry तो साथ ही साथ calculus भी कमज़ोर हो जाता है उसका सगा भाई है वो trigonometry जिसका कमज़ोर होता है उसका calculus भी कमज़ोर हो जाता है और हम बहुत जल्दी calculus मतलब differentiation और integration स्टार्ट करने वाले हैं बहुत सी students का channel में comments आता है कि sir calculus स्टार्ट करो calculus स्टार्ट करो मैं इसलिए हडबड़ी में स्टार्ट नहीं किया कि calculus स्टार्ट करने के पहले आपको कुछ और चीजों को स्टांग करना होता है यदि आपको कोई बड़ा building बनाना है तो सबसे पहले आप क्या करोगे raw materials सी खठा करोगे आप सरिया खरीदोगे आप रेति लाओगे, सीमेंट लाओगे सब आप विवस्था करोगे फिर आप building बनाना है स्टार्ट करोगे वैसी calculus को समझने के पहले कुछ तयारी हमको पहले करनी होती है क्योंकि हमारा 40-50% सी लिए बस तो only calculus है एक बार calculus स्टार्ट होगा तो बहुत लंबे समय तक चलेगा और बहुत मज़ा आने वाला है इसमें लेकिन मज़ा तभी आएगा आपको building बनाने में तभी मज़ा आएगा जब आपको पास पूरा raw material कलेक्ट हो अब आपको building बढ़ रहा है और bricks आपके कम पढ़ गए ET कम पढ़ गए rate कम पढ़ गए तो आपको काम रुख जाएगा फिर आप इंतजार करो तो calculus इस्टांग करना है तो कुछ चीजों को आपको पहले इस्टांग करना है तो आप 12th class में आ गए हो फिर भी अभी मैं कुछ दिनों बाद ही एक दो दिन बाद ही मैं त्रिकोण मीती का वीडियो डालूँगा 11th class में उसको भी आप parallel study कर लेना आपको बहुत अच्छे से revision हो जाएगा कुछ समय देखा आप 11th की मेरे वीडियो देख लेना क्योंकि मैं 10th class के बाद 11th में आए हुए बश्चों को trigonometry को एकदम starting से 0 सी start करके समझाओंगा इस class में मैं उतना discuss नहीं कर सकता बड़ा syllabus से आप 11th में बढ़ चुके हो वहाँ प्रिवाइस कर सकते हो तो चलिए अब हम यहाँ पर देखते हैं अपने inverse trigonometry का function का मुक्षमान निकालना ये मैंने आपको एक बाद रिवाइस कर दिया 11th का आपके टापिक बागे डिटेल जानना है तो मेरे वीडियो आप देख लिजी 11th class के inverse trigonometry का भी principal value बिल्कुल वैसे ही निकलेगा जैसे trigonometry का निकलता है मेरा इसको revise कराने का उद्देश्टी ही वही था ठीक है अब यहाँ पर suppose हम कोई question लेते हैं sine inverse 1 upon root 2 suppose यह हमारा कोई question है sine inverse 1 upon root 2 यह हमारा question है और इसका हमको निकालना है मुक्षमान इसका यह question है हमारा कि इस trigonometry फलन का मुक्षमान ग्याद करो यह हमारा question है छोटा सा यह exam में आता है इस तरह का question 1 marks, 2 marks के लाए question है लेकिन यह important है यहीं से तो concept इस्टार्ट होता है question कहा है हमारा find the principal value of sine inverse 1 upon root 2 1 upon root 2 का sine inverse 1 upon root 2 का मुक्षमान ग्याद कीजिए तो कैसे लिखते हैं देखो इसका solution क्या होता है सबसे पहरे जिसका आपको मुक्षमान ग्याद करना है उसका आप theta के बराबर suppose कर लो let माना की sine inverse 1 upon root 2 equal to theta बहुत ही असान है 11 class का दिवजान यहाँ पर एक concept आपको बता दूँ sine inverse sine theta equal to theta अभी तो बहुत सारे फर्मूले आपको देने वाला हूँ पूरे चार्ट देने वाला हूँ तो दोनों क्या होता है यह कट गे समझ सकते हैं या ऐसा भी होता है sine sine inverse theta equal to theta वैसे दोनों sine कट गया कहना गलत concept है किसी का inverse multiply होके क्या होता है वो खट जाता है तो इस concept से दी दोनों तरब को हम sine ले ले यह ले अभी sine inverse आप ले लिए है यहाँ पर और मैं इसका sine ले लूँ एक पार लीख ही देता हूँ मैं आपको समझाने के लिए तो sine लाइन जोरूरी नहीं है लेकिन चुकि हम initial stage में पढ़ रहा है तो आपको समझा रहा हूँ sine sine inverse 1 upon root 2 equal to इधार भी sine लेंगे तो क्या हो जाएगा sine theta हो जाएगा अभी मैंने concept बताया sine sine inverse theta equal to theta तो sine sine inverse equal to क्या बच जाएगा यह बच जाएगा तो यह हो गया 1 upon root 2 equal to sine theta अब आगे का काम आप पूरा समझ गया होंगे जो मैंने अभी आपको समझाया तो क्या हो जाएगा देखो आगे आगे हम इसको साल को करें तो sine theta equal to 1 upon root 2 therefore मैं एक वारस को सीधा लिखना हूँ sine theta equal to 1 upon root 2 that implies sine theta equal to 1 upon root 2 को आप का लिख सकते हो sine 45 degree या pi by 4 clear तो यह क्या है 45 degree के लिए pi में generally हम एंगल को जादा लिखते हैं चलो pi by 4 लिख लेते हैं यह दोनों सही है therefore अभी आपको मैं समझाया तो theta equal to क्या हो जाएगा यह हो जाएगा pi by 4 और आपको एक मुख्यमान निकालने के लिए बोला है एक ही मुख्यमान निकालना है इन्वर्स सिग्मेट्री में जिसका मुख्यमान कितना हो गया pi by 4 यही क्या है इसका मुख्यमान है तो कुछ भी नहीं रखा है पूरा कांसेट क्या है जो आपको इन्वर्स फार्म में दिया है उसको ठीटा के बराबर आप मान लो और इस फार्म में लिखने के बाद उसे इंगल को लिख दो clear तो ऐसे निकलता है इसका मुख्यमान अब मैं आपको एक आद दो और अच्छे question बता दू आपको प्रेक्टिस में बताऊंगा आपको मालूम है आप मेरे मैस के बहुत से वीडियो तो पहला क्लास में जब कोई मेरा यह style ही है मेरा यह तरीका है कि जब भी मैं क्यों कोई new mathematics सी start करता हूँ या physics भी start करूँ दोनों में से कोई भी तो पहला दिन का क्लास मैं completely fundamental पर बात करता हूँ और वो सही भी है तभी आके समझ में आता है इसलिए मैं हमेशा बोलता हूँ मैं अपने regular offline क्लास में ही बोलता हूँ कि new chapter start किया उस दिन यदि कोई student absent कर लिया तो उसका गया तो आपको पहले दिन का जो मेरा क्लास का वीडियो है उसको बहुत अच्छे से समझना है उसके बाद ही आपको आगे समझने आएगा ठीक है चलिए मैं एक और question लूँ इसमें यह तो बहुत आसान question था थोड़ा सा standard अपन question लेते हैं बाकि इसकी practice आपका ले न NCRT book में अच्छा collection दिया हुआ है question का आप NCRT question की practice जरूर करिए NCRT का question का practice करने से आपको बहुत फायदा है suppose कुछ अच्छा question लिया देखोई आये हुआ question है 10 inverse sine minus y by 2 10 inverse sine minus y by 2 सब एक जैसा बनेगा है कुछ नहीं सब ऐसी क्या वैसी है लेकि थोड़ा सा standard है आया हुआ है कई पार एक question 10 inverse sine minus y by 2 का क्या निकालना है अपने को मुख्षमान निकालना है principle भी निकालना है तो work तो ऐसी होगा बिल्कुल work का तरीका change होगा ही नहीं सब से पहले आप इसको थीटा के equal मान लोगे let माने माना की 10 inverse वारी sine minus pi by 2 equal to theta that implies हम दोनों साइट का tail ले लिए अब मैं directly लिख रहा हूँ तो 10 हड़ जाएगा तो होजाएगा sine minus pi by 2 equal to 10 theta देखो टिग्नमेट्री या कैसा mathematics है आगे मैं आपको बताऊंगा या 11 को वीडियो देखना method इसमें बहुत होते है method क्यों बहुत होते है क्योंकि इसमें formula बहुत है formula बहुत है तो कोई दूसरा formula लगा ले कोई teacher दूसरा formula लगा ले कोई writer दूसरा formula लगा ले तो उसके steps अलग-अलग छोटे बढ़े आते हैं, कोई 4 लाइन में बनाएगा उसको कोई 10 लाइन में बनाएगा कुछी को कोई 12 लाइन में बनाएगा क्योंकि formula पर best mathematics से है जो proper formula यूज करता है वो बहुत कम step में बना पाता है ठीक है, तो यहाँ पर देखो यह हो गया, अब हमको मालूम है, sin minus pi by sin minus theta क्या होता है, minus sin theta होता है तो हो जाएगा, minus sin pi by 2 equal to यह हो गया 10 theta, that implies इसको हम लिख सकते हैं 10 theta को मैं left side लिख दिया 10 theta equal to sin pi by 2 sin 90 degree क्या होता है, 1 होता है तो क्या हो गया यह, minus 1 हो गया that implies इसको अपलिख सकते हैं, 10 theta equal to minus और 1 को पन लिख सकते हैं क्या 10 pi by 4 क्योंकि 10 45 degree का value 1 होता है, यह सब इंकल आपको याद होना चीए 10 45 अंस का मान एक होता है that implies, अब इसको हम क्या लिख सकते हैं 10 theta equal to minus 4 आना पड़ेगा तो 10 minus theta minus 10 theta होता है, तो 10 minus minus pi by 4 लिख सकते हैं अब दोनों तरफ का 10 inverse से हट जाएगा तो theta equal to हो गया minus pi by 4, यह इसका क्या हो जाएगा मुख्यमान हो जाएगा इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं किसी भी inverse stigmatटी का मुख्यमान ग्याद कर सकते हैं तो यह है इसके principle value निकालने का concept इसके और question का practice करना कुछ मैं और आगे करा दूँगा अब आज के class का मेरा main जो focus है आज के class का वो है आपको formula का पूरे formula का collection देना और उस formula के best पर आपको आगे के mess को बनाना तो देखिए इसके formula के हम इसके properties क्या सकते हैं गुण कुछ properties ऐसे हैं आपको यह property में का अप्रूब बता दूँ मैं properties इसके प्रगूर कह सकते हो जैसे एक है sin inverse x plus class inverse x equal to pi by 2 यह property है sin inverse x plus class inverse x equal to pi by 2 होता है यह formula को आपको याददार करके रखना है इसका आगे हम solve करेंगे तो use होगा और इसका तो calculus में मैं बार बार आपके एक बात बोल रहा हूँ यदि calculus strong करना है तो पहला काम है trigonometry strong करना बाद में आप नहीं बोलना कि सर calculus में problem हो रहा है calculus में problem मतलब आपको trigonometry में दिक्कत है अब इसका हम prove करके देखते हैं कि ये कैसे proof होगा तो सबसे पहले हम इसमें से किसी एक trigonometry inverse trigonometry को theta माल लेते हैं ठीक है किस तरह से हमने माल लिया let sin inverse x equal to theta that implies ये हो जाएगा x equal to sin theta that implies इसको हम लिख सकते हैं x equal to sin और अब अपने को पता है चुमकि इसमें कास लाना है तो sin को कास में change कर दो इसको हम लिख सकते हैं कास πाई बाई बाई 2 माईनस theta क्योंकि कास 90 माईनस theta क्या होता है sin theta होता है clear that implies अब इसको हम लिख सकते हैं x equal अब यहाँ से क्या करो इसमें फ्रसाज चेंज लाओ ठीक है अब इसको हम फिर inverse के फार में लिखते हैं तो that implies इसको हम लिख सकते हैं क्या pi by 2 minus theta equal cas inverse x या उसको मैं इधर लिखने हैं यह कही मतलब है चलिए सीध है लिखेता हो ताकि एक लाइन में लिखा जा सके that implies cas inverse x equal to pi by 2 minus theta यह हो जाएगा that implies अब हम इसको क्या लिख सकते हैं cas inverse x equal to pi by 2 और minus theta हमने किसको suppose किया है sin inverse x को तो theta के जगा हम इसको क्या लिख सकते हैं minus sin inverse x अब इसको मिधर transfer कर दे तो क्या हो जाएगा यह इधर आके plus हो जाएगा तो यह हो गया sin inverse x plus cas inverse x equal to pi by 2 यह हो जाएगा proved इसी तरह से इसी तरह से sin और cas इसी तरह से फिर 10 और cut और उसी तरह से sec और cosec 10 inverse x plus cut inverse x भी pi by 2 होता है और sec inverse x plus cosec inverse x भी pi by 2 होता है वो आपको learn करना है और proof करने का सबका method बिल्कुल similar है एक जैसे होगा किसी एक को आप theta सपोस करना यह करना फिर 90 minus करनके आप उसको लिख सकते हो यह बनाने का सरीक है clear तिये हो गए हमारे आज के concept अब continuous में आपको formula provide कराता हूँ और formula provide कराने के पहले मैं 5 minute formula पर आप से बात करता हूँ उसी हिसाब से आप learn करोगे one by one मेरे board पर display होगा formula और वो formula आप किस तरह से learn करोगे यह पहले बता दूँ फिर मैं करके display करूँगा पहला जो formula होगा यह formula कर लिस्ट जो होगा जैसे sin versus x equal to cast inverse root of analysis यह सब formula यह आप learn करना formula को आपको याद करना है दूसरा जो formula कर लिस्ट आपको मिलेगा वो क्या है conversion formula conversion formula मतलब रूपांतरण मतलब sign को cast में यह sign को 10 में यह unique collection है ध्यान रखना यह मेरा बहुत मेहनत करके बनाए हुआ collection है इसको आपको मैंने बहुत जगहों से एक जगह collection किया हुआ है और तीसरा जो formula आपको मैं provide कराऊँगा क्योंकि इसके बाद आपको board में यह one by one मिलेंगे थोड़ी देर तक screen में रहेंगे उसमें आप screen start लेने के बाद उसको आप अपने rough copy में ये fair copy में लिख लेना और उसको learn करना तीसरा नमर का जो formula मिलेगा वो आपको मिलेगा कि हम trigonometric substitution कैसे करते हैं trigonometric substitution इसको थोड़ा सुन लो trigonometric substitution मतलब trigonometric प्रतिस्थापन क्योंकि formula पर discuss नहीं करूँगा क्यों लिस्ट देदूँगा फिर आप भड़ाव जाओगे इसको कैसे क्या पढ़ने trigonometric प्रतिस्थापन है क्या कि जैसे हमारे पास कोई function है उस function में x के जगह में हम कौन सा त्रिकोर्मिती फ्लन को रखें क्यों उसको बनाने में क्या हो जाए सुविधा हो जाए आसान हो जाए इसको बोलते हैं trigonometric substitution और ध्यान रखना इसका 100% use होगा calculus में calculus में 100% use होगा इसको मैं एक बार फिर जब calculus पहाते समया आपको याद दिलाऊंगा लेकिन इसका collection में दे दिये रहता हूँ प्रतिलों त्रिकोर्मिती वास्ताव में में प्रतिलों त्रिकोर्मिती को importance छोटा सा chapter है इसलिए जादा देता हूँ क्योंकि पूरा calculus इसी पर based होगा तो calculus के हिसाब से इसको अपने को पढ़ना है तो trigonometric यह भी मेरा बनाया हुआ बहुत unique chart है collection करके मैंने बनाया है एक book में एक जग आपको कभी नहीं मिलेगा तो यह trigonometric substitution का chart तो तीन formula आपको मैं provide कर रहा हूँ एक general formula का list यह red डालोगे इसको conversion formula का list conversion का पन हिंदी मोलेंगे रुपांतरर bilingual आपको मिलेगा रुपांतरर मतला sign को cast में बदलना cast को term बने एक को किसी भी दूसरे में आपन बदल सकते हैं और इसके बीना बहुत से question बनेंगे ही नहीं और यह बता दिया फिर मैं आपको एक बर्याद दिला दूँ कि मैं one by one यहाँ पर board में display कर रहा हूँ अपने formula का collection ताकि आप की दा दर भटकना न पड़े और आप उसको learn करिए ठीक है तो चलिए मैं erase कर देता हूँ और अब आपको मेरे board में मिलेगा formula का collection थोड़ी देर तक board में रहेगा तब आप उसका screen start लेए न one by one और notes बना लेना clear चलिए देखिये तो board में display है ठीक है तो आपने screen start ले लिया होगा और आपको आज का class में यहाँ पर close करता हूँ और आपको फिर जाते जाते एक important बात बता दूँ कि अगला class आपका तभी अच्छे से हो पाएगा जब यह formula का list भी आपने collect किया है वो आपको तयार रहे list देख के आप घबराय हो गए होगे सार इतना सारा formula वो सब एक दूसरे से related है बहुत जल्दी आग जाएगा 11 जैसे है लेकिन रटना ही है एक बात आपको बता दूँ next class में जब मैं आऊँगा तो आप में से जितने student ये formula याद करके आएंगे फटाब फट question बताएंगे कुछ नहीं inverse cognitive में कुछ है नहीं है हर question में direct formula apply करना है आपको अपना कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है एक question का frame रहेगा वो frame किसी न किसी formula को match करेगा और सिधा उसमें आप उसको लगाओगे और वो solve हो जाएगा clear? तो next class में हम इसके question के साथ मिलेंगे next class में हम only इसके exercise करेंगे लेकिन formula आप बताओगे ओके? Thank you